अनपार्लियामेंट्री आप नहीं बोल सकते हैं, तुरंत गांव में सजा होगा उसको। बिना कपड़ा का नंगे घूमते हैं। आपके यहाँ नंगे चले जाएंगे तो आप बर्दाश्त कर लोगे? और वहां पर जो बलि देने का पड़ता है उसको कोई रोके नहीं।
यही कि आप जहां हैं, सरकार का बयान आया, प्रशासन का बयान आया, धर्म के नज़र में आप दोनों हमारे लिए समान हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the news post और मैं हूं समीर। झारखंड का parasnath इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में है। कुछ दिनों तक जैन धर्मावलंबियों के द्वारा सरकार के द्वारा parasnath पहाड़ को पर्यटन स्थल घोषित करने का विरोध देश भर में चला। यह विवाद पर विराम केंद्र सरकार ने पर्यटन स्थल के प्रस्ताव को रोक कर लगा दिया, लेकिन आज से कई आदिवासी संगठन parasnath पहाड़ को मारंगबुरु बता रहे हैं और उसे अपना जो है पूजा स्थल बता रहे हैं। इसे लेकर आज झामुमो विधायक lobin hembrom के आवास पर एक प्रेस वार्ता की गई। प्रेस वार्ता कर साफ तौर पर जो संथाल मारंगबुरु संथाल संगठन आदिवासियों का है, उस संगठन के नेताओं ने और विधायक lobin hembrom ने सख्त लहजे में कहा कि अगर सरकार इस पर विचार नहीं करती तो आगे चलकर एक बड़ा आंदोलन की रूपरेखा तैयार की जा रही है। चलिए आप भी सबको भी सुनाते हैं क्या कुछ कह रहे हैं तमाम नेता और विधायक lobin hembrom.
मुख्यमंत्री जी ने लिखा उसमें हमारा अधिकार कहाँ रहा? मेरा भी अधिकार रहना चाहिए और हम शुरू से रहते आए हैं और रहेंगे और आगे भी रहेगा। और वहाँ पर जो बलि देने का पड़ता है उसको कोई रोके नहीं, स्कूल के बच्चे को रोके नहीं, पहाड़ से लकड़ी लाने वाले को कोई रोके नहीं। और दूसरी बात है कि हम चूंकि सरकार घुटना टेक दिया, अब कहाँ जाऊं मैं? इसीलिए हम सारे लोग मिल करके ये झारखंड बचाओ मोर्चा की तरफ से हम लोग अल्टीमेटम दे रहे हैं। 25 जनवरी तक वहाँ के आदिवासियों का जो अधिकार है उसको बहाल करे, और नहीं तो फिर हम लोग 30 जनवरी को 30 जनवरी को उलीहातू में बिरसा भगवान के यहाँ हम लोग जाकर के एक दिन का उपवास रखेंगे। और 2 फरवरी को भोगनाडीह ब्रेड साहेबगंज जिला भोगनाडीह में हम लोग एक दिन का उपवास रखेंगे। और इस पर भी अगर समाधान नहीं होगा तो फिर इसके लिए आगे की कार्रवाई के लिए आगे हम लोग अपना रणनीति तय करेंगे और इसको हम लोग छोड़ने वाले नहीं हैं।
दस जुलाई बारह जुलाई।
और ये महाजुटान लास्ट में 10 तारीख को, 10 तारीख, 10 जनवरी को वहाँ महाजुटान होने जा रहा है। अपना हक अधिकार को लेने के लिए हम लोग वहाँ महाजुटान करेंगे और केंद्र सरकार और राज्य सरकार को ध्यान को हम लोग आश्रित, आ, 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 आकर्षित करेंगे और इसको हम लोग लेके रहेंगे।
हाँ।
10 जनवरी
हाँ।
parasnath
मारंगबुरु
ठीक।
समाज में आप मैंने गलत शब्द का प्रयोग नहीं कर सकते, अनपार्लियामेंट्री आप नहीं बोल सकते हैं, तुरंत गांव में सजा होगा इसको। और वहां पर अगल बगल में ये लोग मैंने बिना कपड़ा का नंगे घूमते हैं, ये कहाँ से आदिवासी बर्दाश्त करेगा?
दादा ये सवाल
तरिया सभी जगह घूमे तो आप घूमते रहिएगा, आपके यहाँ नंगे चले जाएगा तो आप बर्दाश्त कर लोगे?
नहीं नहीं दादा, मेरा ये
नहीं नहीं नहीं, नहीं जो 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 फैक्ट है, जो रियल है।
हाँ ठीक है, समझ, ये दिसंबर से शुरू हुआ
नहीं नहीं,
हाँ हाँ हाँ।
कंट्रोवर्सी, ये आप चाह रहे हैं,
parasnath पहाड़ में
और वहां मांझी थान का बोर्ड लगा था, उस उखाड़ के फेंक दोगे?
ये दिसंबर से शुरू हुआ।
हाँ दिसंबर से शुरू है।
नहीं नहीं, एक दिसंबर से नहीं, आप गलत ये बताइए, ये तो शुरू से कंट्रोवर्सी है।
नहीं पूजा
ये उखाड़ के कब फेंका ये हम जानना चाहते हैं। बोर्ड
ये आपका 2020 में फेंका। हम लोगों ने लोकल प्रशासन से आग्रह करते हुए हम लोग आपस में मतलब समाधान निकाले, शुरू हो गया।
पहला विवाद वहां से शुरू हुआ।
एफआईआर कुछ किया आप लोगों ने?
नहीं, एफआईआर नहीं, वो लोकल स्तर पर हम लोगों ने सूचना दिया तो फिर एक लोकल स्तर पर कमेटी बना करके उस चीज़ को सोल्यूशन निकाल दिया।
क्या सॉल्यूशन निकला?
सोल्यूशन यही कि आप जहाँ हैं, सरकार का बयान आया, प्रशासन का बयान आया, धर्म के नज़र में आप दोनों हमारे लिए समान हैं। आपका भी कस्टम है, रिचुअल रिचुअल है, वो कीजिए, और जैनियों का भी है जहाँ तक वो करे। प्रशासन उस समय यही हल निकाला, तो हम लोग आज भी मान रहे हैं। हमारा कहना है कि उस क्षेत्र को कहीं रिकॉर्ड्स ऑफ राइट्स में भी नहीं है। वहाँ के मूलवासी, वहाँ के आदिवासी, उन्हीं के ज़मीन पर बैजबरन पुलिस प्रशासन से मिल करके वह अभी मालिक बनकर बैठे हुए हैं। वहाँ से गवर्नमेंट को रेवेन्यू जीरो प्राप्त है, लेकिन व्यवस्थाएं चकाचौंध है। आज उनके पास जाइएगा तो पाँच हज़ार से ऊपर जैसा जैसा आप एसी वगैरह आप वहाँ जाइएगा तो, जिससे गवर्नमेंट को काफ़ी लॉस है। हम लोग चाहते हैं कि उस क्षेत्र में सर्वांगीण विकास हो और आदिवासी का भी ख्याल रखते हुए hemant soren जी से हम लोग आग्रह करते हैं कि वहाँ जब आदिवासी का एक बहुत बृहत बाहा पर्व होता है, जिसको इधर की भाषा में, संथाल का भाषा में बाहा बोलते हैं, बाकी इधर सरहुल बोलते हैं, तो बताओ गवर्नर ऑफ झारखंड द्रौपदी मुर्मू जी दो बार कंटिन्यू वहाँ गई हैं। hemant soren जी अपोजिशन लीडर थे, दो बार चीफ गेस्ट बन करके गए हैं। गुरुजी का उस क्षेत्र का कर्म भूमि है, शिबू सोरेन बन के गए, वहाँ के आदिवासियों ने गुरुजी का पगड़ी उसी क्षेत्र में किया था। उसने ही कहा था मारंगबुरु के नाम पर आदिवासियों को एक एक लोटा, एक लोटा पानी जल डालना चाहिए मारंगबुरु के नाम पर, ताकि जल्दी राज अलग हो। लेकिन आज की दुर्दशा, हम लोग काफ़ी आहत है उनके विचार से, व्यवहारों से।
और केंद्र सरकार अनभिज्ञ हो सकता है, लेकिन गुरुजी का उस क्षेत्र में कर्म भूमि रहा है। hemant soren जी वहाँ के आदिवासियों को बहुत अच्छी तरीके से जान रहे हैं। और रिकॉर्ड्स ऑफ राइट्स के बारे में हम लोगों ने दिया भी है, उसको कई बार आवेदन भी दिया है, कल भी हम लोगों ने दिया है कि इस पर पुनर्विचार कीजिए। अगर नहीं करते हैं तो जिस तरह से जैन समुदाय पूरा देश में आंदोलित आंदोलन के माध्यम से सरकार को घुटने टेकवाया, तो उससे भी बड़ा आंदोलन पूरे आदिवासी समाज मिल करके करेंगे, वहाँ के मूलवासी करेंगे। और सरकार को हमारा रिकॉर्ड्स ऑफ राइट्स के माध्यम से वहाँ की जो भौगोलिक स्थिति है, निर्णय पर पुनर्विचार करने के लिए हम लोग मजबूर करेंगे। और ज़रूरत पड़ेगा तो हम लोग पूरे स्टेट को भी बंद करने का, पूरे सामाजिक संगठन, अभी ये कोई राजनीतिक लड़ाई नहीं है, हमारे सामाजिक न्याय की बात है, अस्तित्व की बात है।
अस्तित्व की बात।
हम कोई राजनीतिक, हमारे आदिवासी समाज भी, आदिवासी के लोग भी दूसरे दूसरे दल में हैं, हम सबसे इस मंच के माध्यम से अपील भी करना चाहते हैं। वैसे आदिवासी अपने धर्म स्थल, अपने अस्तित्व को बचाने के लिए अगर कोई साथ नहीं देता है तो हम लोग सामाजिक रूप से उसको बहिष्कृत भी करेंगे। और पूरे जोर तरीका से हम लोग।
आपने सुना कि साफ तौर पर उन्होंने कहा कि अगर विचार सरकार नहीं करती तो 10 तारीख से इस आंदोलन का शंखनाद कर दिया जाएगा। 10 तारीख को parasnath में हजारों की संख्या में आदिवासी समाज के लोग जुटेंगे। इसके अलावा 25 जनवरी तक भी अगर सरकार ने सूद नहीं ली तो उलिहातू में बिरसा मुंडा जन्मस्थली पर जाकर तमाम लोग एक दिन का उपवास करेंगे। उसके बाद एक बड़े आंदोलन की रूपरेखा तैयार की जा रही है। तमाम आदिवासी संगठन के लोगों का साफ कहना है कि जो parasnath पहाड़ है उसका मालिकाना हक आदिवासियों के पास है, जल जंगल जमीन हमारा, लेकिन इस पर कब्जा किसी और का हो गया है। अब देखना होगा कि आगे कौन सा मोड़ आता है और क्या इस पर सरकार एक्शन लेती है। फिलहाल The News Post में इतना ही। अपने सहयोगी संतोष कुमार के साथ Sameer, the news post, Ranchi.